नमस्कार, मैं किशन कुमार हूं और आप देख रहे हैं apna wood. मेरे साथ जो शख्सियत बैठी हैं, आप इन्हें भोजपुरी की जानी मानी अभिनेत्री अक्षरा सिंह जी के नाम से जानते हैं। बड़ी सौभाग्य की बात है कि आज हम उनके साथ बैठे हैं और आप सबकी बातें अक्षरा जी तक और अक्षरा जी की बातें आप सब तक आज पहुंचेंगी। मेरे साथ हैं अक्षरा सिंह जी, खास बातचीत करेंगे। मैम स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका और तमाम दर्शकों को मेरा प्रणाम।
मैम सबसे पहले आपको शुभकामनाएं हैं, आपकी फिल्म डार्लिंग बहुत ज़्यादा लोगों को पसंद आई है, क्या कहेंगी दर्शकों को?
बहुत बहुत शुक्रिया। मैं डार्लिंग गोरखपुर में भी लगी है और मुझे आई I mean mean, रोज़ रात हो जा रहा है तो टाइम ही नहीं मिल पा रहा है कि मैं जाके देखूं। जैसे ही टाइम मिलेगा मैं खुद भी बहुत उत्सुक हूँ देखने के लिए। लोग लोगों के साथ।
लोग आपके काम की बड़ी तारीफ कर रहे हैं।
अरे वाह वाह वाह, thank you so much. I mean ये मेरे लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि लोग आई मीन इतना प्यार करते हैं मुझे।
अक्षरा जी, जब पुराने एक्टर्स होते हैं जो ज़्यादा अनुभव के साथ होते हैं और जो नए लोग होते हैं थोड़ा उनको कम अनुभव होता है, जैसे डार्लिंग के हीरो को कह सकते हैं, उनके साथ कैसा अनुभव रहा आपका?
आई I mean mean, हर कोई एक दिन नया ही होता है। मैं भी जब आई थी इंडस्ट्री में मैं भी नई ही थी। सो uh, ऐसा नहीं कह सकते कि नए को अनुभव you know बहुत कम होता है और वो नहीं। ठीक है, एक्सपीरियंस से ही लोग सीखते हैं। I mean he is very good और uh, आप में सीखने के काबिल I mean क्षमता अगर होती है तो आप uh, सीख लेते हैं। एंड उतने काबिल हैं वो, बहुत अच्छे और बहुत अच्छे इंसान हैं राहुल। और you know calibre दिखता है उनमें कि he will do good. So yes, बहुत अच्छा लगा उनके साथ काम करके।
अक्षरा जी, अभी हम लोग अक्षरा के सेट पे हैं। बड़ी खुशी होती है जब किसी कलाकार के नाम से किसी फिल्म का टाइटल होता है। क्या ये फिल्म आपके जीवन से जुड़ी है या कुछ और बात है?
आई I mean mean, ये सरप्राइज़ है, इस बारे में मैं नहीं कहना चाहती हूँ कि किस चीज़ से जुड़ी है ये फिल्म, बट uh, मेरा सौभाग्य है कि मुझे um, इस फिल्म में काम करने का मौका मिला और मेरा ही नाम Akshara, you know Akshara film भी कर रही हूँ, अक्षरा की भूमिका भी निभा रही हूँ, तो बहुत अच्छा लग रहा है।
लड़कियां आपको बड़ा आइडियल मानती हैं। ये जो फिल्म है, उड़ते उड़ते खबर है कि शिक्षा से जुड़ी है, एक अच्छा मैसेज जाएगा लोगों में।
जी डेफिनेटली। ज़्यादातर फिल्में जो भी विमेन ओरिएंटेड कर रही हूँ, जो भी सिलेक्ट कर रही हूँ, वो सारे you know message वाले ही फिल्म्स हैं और uh, मुझे ऐसा लगता है कि ये फिल्म भी कुछ you know समाज में नया कुछ कर जाएगी और बहुत ही डिफरेंट मैसेज है, शिक्षा शिक्षा से जुड़ा है, सो वो भी एक अलग वो है।
अक्षरा जी, जो भी कलाकार होते हैं किसी भाषा के लिए एक के लिए नहीं बने होते हैं। आजकल भोजपुरी के ज़्यादातर कलाकार साउथ में भी कर रहे हैं। क्या अक्षरा जी भी साउथ के लिए जाने वाली हैं?
You never know, मैं कुछ ऐसे प्लान करके नहीं करती हूँ। मेरे जो डेस्टिनी में होगा, जो मेहनत अ, करके अचीव कर पाऊँगी, जो ईश्वर देगा वो मंजूर है।
जो भी लोग डा-, डार्लिंग फिल्म को देखे, खूब पसंद किए, अक्षरा जी को बहुत प्यार करते हैं। जितने भी भोजपुरी समाज के लोग हैं आपसे हमेशा नया उम्मीद रखते हैं। आपके गाने जब आते हैं खूब लोग पसंद करते हैं। फिल्में आ रही हैं, पहले से ज़्यादा दर्शकों की भीड़ भी बढ़ रही है सिनेमाघरों में। दर्शकों के लिए क्या कहेंगे?
दर्शक मुझे हमेशा से बहुत प्रेज़ करते आए हैं क्योंकि अ, मेरे जर्नी को उन्होंने देखा है, अ, हमेशा से मेरे काम को सराहा है, मेरे अ, व्यक्तित्व को बहुत पसंद करते हैं। उसके लिए बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आज जो कुछ भी हूँ उनकी वजह से हूँ, उनकी बदौलत हूँ, अदरवाइज़ मैं कुछ भी नहीं थी। <laughs>
अक्षरा जी, टीवी पे भी आपको खूब पसंद किया जाता है। कुछ टीवी पे कुछ नया आ रहा है आपका?
जी। I mean TV जब बिग बॉस से निकली तो लगातार शोज़ मेरे पास आए, इवन अभी भी आते हैं, लेकिन एक जुड़ाव है। अब ये लोग माने या ना माने, बट जेन्युइनली एक जुड़ाव और एक लगाव है जो मुझे खींचता चला जाता है भोजपुरी की ओर। और uh, मुझे ऐसा लगता है कि मैं कुछ बेहतर करूँ, कुछ तो बेहतर करूँ अपने माध्यम से।
लोगों को उम्मीद भी रहती है अक्षरा जी।
उस उम्मीद पे खरी उतरने के लिए मैं हमेशा you know बहुत मेहनत करती हूँ, बहुत मेहनत करती हूँ।
अक्षरा जी, इतना डेयरिंग, इतना ताकत कहाँ से लाती हैं, थकती नहीं हैं आप?
ये दर्शक हैं, दर्शक वहाँ से प्यार देते हैं या वही you know इतना आशीर्वाद देते हैं, इतना मोटिवेट करते हैं कि आप you know विवश हो जाते हैं मेहनत करने पे।
जे भी लोग देख रहल बा अक्षरा सिंह जी के, सभे बहुत प्यार करेला। वो भोजपुरिया दर्शक के अपना भोजपुरी भाषा में दो शब्द का कहब?
हम सबन लोग से जौन भी हमरा के प्यार करेला, चाहे जे भी हमार चाहे वाला बा, वो सब लोग से हाथ जोड़ के हम अ, खूब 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 thank you बोलतानी और शुक्र बा, शुक्रगुजार बानी कि रउआ सबनी आज अक्षरा के अ तक भी पहुंचा देनी, तो आप लोगन के प्यार है, अदरवाइज अक्षरा कुछ ना रहती।
अक्षरा जी, अंत में चलते चलते ये बता दीजिए और कौन-कौन सी फिल्में दर्शकों के लिए आ रही हैं?
I mean अभी अ, अक्षरा कर रही हूँ, इसके अलावा दो चार फिल्में और हैं जो इसके बाद बैक टू बैक करनी है। अ, एक फिल्म आ रही है अ, अग्नि साक्षी, और अ, अभी दो तीन फिल्में और हैं जो you know अभी हाल ही में शूट किया है। एक तो डार्लिंग देख ही लिया आप लोगों ने। सो, अभी बैक टू बैक महिला प्रधान ही फिल्में हैं जिन पे मैं पूरी तरह से फोकस कर रही हूँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थी अक्षरा सिंह जी की।
Thank you.
ज़्यादा समय नहीं लेते हुए कम शब्दों में इन्होंने भोजपुरी के लिए जो बातें कही हैं वो काबिल तारीफ़ है। अक्षरा सिंह जी एक नाम नहीं बल्कि एक इंस्पिरेशन है। लड़कियों के लिए हमेशा ताकत का काम करती हैं, इनको देखकर लड़कियां सीखती भी हैं। ऐसे कलाकार की समाज को भी ज़रूरत है। और शानदार फिल्में जब करती हैं अक्षरा सिंह जी तो भाई साहब सिनेमाघरों में तगड़ी भीड़ हो रही है इन दिनों। डार्लिंग फिल्म अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर देखिएगा। और फिल्म अक्षरा आ रही है जो कि अक्षरा सिंह जी ही उस फिल्म में मुख्य अभिनेत्री के रूप में काम कर रही हैं। तो ऐसे इस शानदार अभिनेत्री, हम सबकी चहेती और भोजपुरी इंडस्ट्री की एक मजबूत स्तंभ अक्षरा सिंह जी को ऐसे ही प्यार करते रहिए। अगले वीडियो में मिलवाएंगे किसी और से, तब तक के लिए नमस्कार।